स्वागत है आप सभी का। आप देखना शुरू कर दिए हैं इस शानदार से वीडियो को, जहां मैं आपको ऐसा तरीके से याद करवा दूंगा ट्रिक के माध्यम से कि आप जीवन में कभी नहीं भूलिएगा। सबसे पहले रिवाइज कर लेते हैं। आप सबको पता है कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम क्या होता है? शब्द होता है। बहुत सारा उदाहरण आपको दिख रहा है, ये सब का सब शब्द है और इसका प्रयोग संज्ञा के स्थान पे होता है, यानी किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम के जगह पे होता है। ठीक है, इस स्लाइड के बाद हम लोग ट्रिक को देखेंगे। यहाँ पे आपको सर्वनाम को पहचानना है। तो पहला वाक्य है वे कुछ खा रहे हैं। यहाँ पे सर्वनाम क्या हो जाएगा आप बताइए। तो बहुत बढ़िया, वे। इसी तरह से आप बाकी को भी बताइए, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा। अगला सेंटेंस है कि वह कल माँ के साथ बाजार जाएगी। इसमें सर्वनाम क्या है? तो बहुत बढ़िया, वह हो जाएगा सर्वनाम। ठीक है, अगला, मैं लिखना पसंद करती हूँ या मैं लिखना पसंद करता हूँ, तो इसके स्थान पे सर्वनाम कहाँ पे है इसमें? तो बहुत बढ़िया, मैं हो जाएगा सर्वनाम। ठीक है, अगला, कोई आ रहा है, यहाँ पे क्या हो जाएगा सर्वनाम? कि कोई हो जाएगा। ठीक है, और अगला है वहाँ जाना मना है, तो यहाँ पे जो सर्वनाम हो जाएगा वो वहाँ होगा। पहले वाले वाक्य को देखिए, वे कुछ खा रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ, मान लीजिए वो आम खा रहा है, ठीक है, तो वे आम खा रहे हैं, तो यहाँ पे आम के जगह पे क्या आ गया है? कुछ आ गया है, तो कुछ भी क्या हो जाएगा? सर्वनाम हो जाएगा, क्योंकि ये भी संज्ञा के जगह पे आ रहा है। आम भी क्या होता है? संज्ञा होता है। यह है सर्वनाम के भेद। आप सब इसको कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखे होंगे, लेकिन आपको याद नहीं हुआ होगा। आप लगातार छः का नाम नहीं बोल पाते होंगे। अगर आप पहले कभी पढ़े हैं इसको तो अभी मत पढ़िए, कभी नहीं पढ़े हैं तो एक बार बस इस पर इसको एक बार पढ़ लीजिए। ठीक है, उसके बाद मैं ट्रिक आपको बताता हूँ। यह है हमारा ट्रिक, पुनी अपरा सनी। देखिए बहुत आसान है, इसमें कोई भी फालतू नहीं है, हर एक से एक एक होगा। छः है इसमें, देख सकते हैं, दो दो चार दो छः, और छः भेद होता है सर्वनाम का। तो पू से हो जाएगा क्या आप बताइए? पू से पुरुषवाचक सर्वनाम, बहुत अच्छा। नी से बताइए, आप सोचिए, आप आप खुद बता दीजिएगा। नी से हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम या फिर निजवाचक सर्वनाम। तो दो दो नी है, तो एक नी में निश्चयवाचक फिट कर दीजिए और दूसरे नी में निजवाचक फिट कर दीजिए। ठीक है, उसके अलावा अ, अ से बताइए आप, अ से हो जाएगा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे आप निश्चयवाचक बोलिएगा अगला आपको याद आ ही जाएगा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो अगर नहीं आएगा तो अ तो है ही। अगला प्र से एकदम आसान है, बता दीजिएगा आप, तो प्र से हो जाएगा प्रश्नवाचक सर्वनाम, और स से संबंधवाचक सर्वनाम, ठीक है, और नी से निजवाचक सर्वनाम। मान लीजिए पहले नी को हम निश्चयवाचक बोल दिए तो लास्ट वाले नी को निजवाचक सर्वनाम बोल देंगे। हो गया दो दो चार दो छः। इसको याद करना भी बहुत आसान है, पुनी अपरा सनी। इस वाक्य को याद कर लीजिए और छः का छः भेद आप लाइन से लिख दीजिएगा।